आज हम बिल्कुल हलवाई स्टाइल पापड़ी गाठिया बनाएँगे और इसे हम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएँगे तो सबके लिए बनाना बहुत ही आसान रहेगा। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम बेसन लेंगे। तो वज़न करके हमने देख लिया, अब हम कप का भी मेज़रमेंट ले लेंगे। तो यहाँ पर हम कप भर कर भी देख लेंगे। तो ये दो कप बेसन है और बेसन हम बिल्कुल बारीक वाला रेडीमेड बेसन लेंगे, उसी से हमारा पापड़ी गाठिया बहुत ही अच्छा बनेगा। अब पापड़ी गाठिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर RRO प्रीमियम मूंगफली का फ़िल्टर ऑयल लिया है, क्योंकि ये शुद्ध है और इसमें बनाया गया खाना बहुत ही टेस्टी बनता है। और स्पेशली जो गुजराती ट्रेडिशनल रेसिपी होती है, वो मूंगफली के तेल के साथ ही अच्छी बनती है। तो सबसे पहले हम पतीले में वन थर्ड कप पानी लेंगे, उसी के साथ हम वन फोर्थ कप मूंगफली का तेल ऐड करेंगे। और यहाँ पर मैंने पापड़ खार लिया है और गाठिया बनाने के लिए जो गाठिया का स्पेशल सोडा आता है वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस पापड़ खार का यूज़ कर सकते हैं। सोडा से हमारा गाठिया इतना अच्छा नहीं बनेगा। अब तेल और पानी के साथ हम आधी टीस्पून पापड़ खार ऐड करेंगे और थ्री फोर्थ टीस्पून यानी कि पौना चम्मच हम इसमें नमक ऐड करेंगे। अब इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। तो जैसे ही हम इसे ब्लेंड करेंगे हमारा मिश्रण एकदम फ्लफ़ी और कलर में भी वाइट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पापड़ी गाठिया बनाने के लिए मिश्रण रेडी है और बेसन को एक बार छानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। तो बेसन को भी मैंने एक बार छान लिया है, तो उसी के साथ हम सारा का सारा मिश्रण ऐड करेंगे और डो लगा करके तैयार करेंगे। तो हमें बिल्कुल नर्म और चिपचिपा डो लगाना है। तो यहाँ पर हमारा डो रेडी है, लेकिन पापड़ी बनाने के लिए अभी ये रेडी नहीं है। तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसे हम अच्छे से मसलेंगे। तो डो का कलर थोड़ा सा लाइट हो जाए और स्मूथ हो जाए तब तक हमें इसे मसलना होगा। तो चार से पाँच मिनट हम इसे अच्छे से मसलेंगे। तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी लिया था, इसमें से थोड़ा सा पानी बचा है और पापड़ी गाठिया बनाने के लिए हमारा डो भी रेडी है। और पापड़ी गाठिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह का जारा लिया है और ये जारा मैंने भुलेश्वर स्टील मार्केट से लिया था। और अगर आपके पास इस तरह का जारा नहीं है तो सेव बनाने वाली जो मशीन आती है उसमें भी पापड़ी गाठिया के लिए एक प्लेट आती है, तो आप चाहे तो इसका भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर जारा पर मैंने थोड़ा सा तेल स्प्रेड कर दिया है और हमने जो डो मसल कर रखा था वो भी इस पर रखेंगे। और तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है तो हम गैस की आंच बिल्कुल धीमी कर देंगे ताकि गाठिया बनाते वक्त हमें आसानी रहे। अब मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से हम पापड़ी गाठिया बना करके तैयार करेंगे। तो अगर इस तरह का झारा हमारे पास होगा तो पापड़ी गाठिया बनाना बहुत ही आसान रहेगा। और पापड़ी गाठिया बनाते वक्त हमें एक ही बात का ध्यान रखना होगा कि डो ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा नर्म भी नहीं होना चाहिए, तभी हमारा पापड़ी गाठिया बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर हमारा पापड़ी गाठिया रेडी है, तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के पापड़ी गाठिया भी बना लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने सभी गाठिया बना लिए हैं। तो देखा ना दोस्तों, घर पर पापड़ी गाठिया बनाना कितना आसान है। तो आज की आसान सी पापड़ी गाठिया रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।